सर कल से जो आपरेशन चल रहा है उसकी डिटेल्स क्या है और अभी तक आपरेशन किस स्टेज पर है कल सिक्योरिटी पॉर्सेज जो है कुछ समय से उनको पॉरंट एरिस्ट का जो अपरीजिज में मूमेंट का जो इतला थी और उसी असना में यहां जो है गागरमंदू जो इलाका है वहां पर सर्च ऑपरेशन चल रहा था तो सिक्योर्टी पॉर्सेज की पार्टी को कुछ फॉरंट टेर्रिस्ट का मूमेंट दिखा और इसी असना में उनका जो बोलियों का तबादला हुआ और उसके बाद यह उपरेशन स्टार्ट होगी तो अपर रीचिज में है यह उपरेशन चल रहा है और इस ऑपरेशन के तौरान जो है सिक्योर्टी फोर्सेस के जो दो एहले कारों को जो थे वो शदीद तौर से जख्मी हो गए थे बाद में एक एहले कार और इंजल था जो कि अभी स्टेबल है और इसी वहाँ पर एक और तख्तीश का मौजू भी है वहाँ पर कुछ और लोग थे जो की इस गोलियों के तबादले में उसकी जद में आए जिसमें एक जो सिविलियन था वो भी शदीद तौर पर जख्मी होके ही सकंब टू हिस इंजरी से जो दूसरा सिविलियन है वो जेरे इलाज है और अभी तक की ताजा जानकारी से वो अभी थोड़ा सा स्टेबल है सर ये जो गुरूप है इसके बारे में क्या जानकारी है क्या ये वो अवर आ रही थी कि दोड़ा किश्टवार्ट से इंफिलिटरेक्ट करके ये कश्मीर देखे ये अभी बहुत प्रिमेट्योर होगा पर क्यूंकि ये इलाका जो है डोड़ा की जो सीमाय है बॉर्डर है उसके उसी के पास में है ये उसी बॉर्डर के काफी पास में है तो ये अभी आपको बाकी तफिला जो है बाद में साज़ा की जाएंगी चूकि अभी ऑपरेशन अभी चल रहा है सर्च ऑपरेशन काफी इंटेंसिवली चल रहा है तो उसके बाद जब कंक्लूड होने के ब जो कि अभी जब ये conclude होगा तो उसी के बाद सर्च ऑपरेशन होने के बाद ही आपको और पुक्ता तोर पे इसकी जानकारी बताना मुनासिब होगा। सर्च जो स्विलियन्स कम हुआ है क्या वो जी डबल्यो था या फिर आम नासिब देखे ये तफ्तीश का मौजू है क्योंकि वो उनका वहां पे रहना और उसी जो टेर्रिस्ट हैं उनके आसपास उनकी मौजूदगी होना, that is a matter of investigation. We are also investigating their roles and involvement if there is any. Thank you sir.